तो लखीमपुर खीरी में जो हिंसा भड़की थी तीन अक्टूबर को, उसके बाद से एक तरफ नेताओं की सियासी दौड़ भाग हम लगातार कवर कर रहे हैं, दिखा रहे हैं और सियासी उठापटक भी दिखा रहे हैं। इस बीच आज की दो बड़ी तस्वीरें होंगी। एक तरफ चुनावी बंद का आह्वान किया गया महाराष्ट्र में, तो वही सियासी मौन धारण किया गया कांग्रेसियों द्वारा। इसके अलावा आज आशीष मिश्र की कोर्ट में पेशी भी है। इन सभी खबरों पर होगी विस्तार से बात। आशीष मिश्र की कोर्ट में पेशी को लेकर दिलीप मिश्रा जुड़ चुके मेरे साथ। Very good morning Dilip Mishra. और महाराष्ट्र में जो चुनावी बंद का आह्वान किया गया, जो चुनावी बंद बुलवाया गया, उस पर अंकुर त्यागी मेरे पास। अंकुर के पास मैं जाऊंगी। अंकुर, महाराष्ट्र जो है किसानों के साथ खड़ा था, खड़ा है, खड़ा रहेगा और महाराष्ट्र की जो सरकार है वही किसानों की हितैषी है और इसी को देखते हुए आज बंद को बुलवाया गया है। सुबह नौ बजे से ऊपर का वक्त हो चुका है। बंद की तस्वीरें कितनी व्यापक है, कितना समर्थन मिल रहा है, क्या मौजूदा तस्वीर अंकुर त्यागी?
आ, आ, मैं आपको निधि तस्वीर के जरिए समझाने की कोशिश करूंगा कि किसानों के साथ महाराष्ट्र का एक एक व्यक्ति का खड़ा होना और राजनीतिक बंद के साथ समर्थन देना, ये दोनों चीजें अलग अलग हैं। मैं जो आपको एक तस्वीर दिखा रहा हूं यहाँ पर, ये आ, सड़क है और जो अमूमन यहाँ पे टैक्सियाँ बहुत ज़्यादा होती थी क्योंकि ये पूरा इलाका जो है वो सी एस टी और चर्च की जो टाउन साइड का इलाका है, सारे जितने भी बड़े बड़े जो ऑफिसेज हैं खासतौर पे सेंट्रल गवर्नमेंट के से जुड़े हुए वो यहाँ पर हैं। कई बड़े जो प्राइवेट ऑफिसेज भी यहाँ पर होते हैं। कारोबारी हफ्ते का पहला दिन है और उसी के दिन इतनी ज़्यादा एक शांति दिखना ये अपने आप में न केवल कानून व्यवस्था का वो दिखाता है बल्कि एक डर का जो माहौल है वो भी दिखाता है। हालांकि कुछ कुछ जगह है जो छोटे छोटे रेस्टोरेंट हैं या दुकानें हैं वो यहाँ पर ज़रूर खुली हुई हैं, लेकिन जो प्रॉपर दुकानें लगकर यहाँ पर पहले माहौल हुआ करता था सुबह के वक्त का, वो नहीं है। लोग इस वक्त सुबह का वक्त है, अभी फिलहाल बहुत ज़्यादा अग्रेसिव मूड नहीं देखा है, इसीलिए ये छोटी छोटी दुकानें फिलहाल खुली भी हुई हैं, लेकिन डर में अभी भी लगातार जी रही हैं। इसके अलावा जो रिटेलर्स एसोसिएशन है वो लगातार ये बात कहता रहा था, कल हमने बाकायदा साउंड बाइट भी उनकी आई थी कि वो किसानों के साथ खड़े हुए हैं, लेकिन बंद को लेकर समर्थन नहीं दे रहे हैं क्योंकि ऑलरेडी बहुत नुकसान रहा है पिछले डेढ़ दो साल में, चाहे वो कोरोना हो और चाहे वो सेकेंड वेव हो और कुछ भी आप वजह मान लीजिए। तो वो कह रहे थे सरकार से भी उनकी अपनी एक इल्तिजा थी कि आप बंद मत करवाइए ताकि हमें नुकसान ना हो, दिवाली का सीजन आने वाला है, त्योहारों का सीजन है। शाम होते होते उनके सुर बदल जाते हैं। उनका कहना है कि जितने भी रिटेल हमारे दुकानदार हैं उनके पास शिवसेना के जो नेता है वो जाकर अनुरोध कर रहे हैं कि आप अपने दुकानें बंद रखिए और बंद में हमारा समर्थन कीजिए, इसलिए अब वो भी इस बंद में समर्थन दे रहे हैं। पॉलिटिकल पार्टीज अपने तरीके से इसका विरोध कर रही हैं। कांग्रेस एक यहाँ पे मूक मोर्चा राज्यपाल भवन तक बारह बजे के करीब लेके जाने वाली है। एन सी पी पार्टी से जो जल संपदा मंत्री हैं सुनील तटकरे, इसके अलावा शरद पवार की जो बेटी हैं सुप्रिया सुले खुद राज्यसभा से सांसद भी आती हैं, और अल्पसंख्यक मामलों की जो मंत्री हैं नवाब मलिक और तमाम बड़े लीडर एन सी पी के, वो तकरीबन साढ़े दस बजे के आसपास इसी इलाके में एक हुतात्मा चौक है वहां पे प्रदर्शन करने वाले हैं और ऐसे ही प्रदर्शन आपको आ, आ, देखने के आएंगे। कुछ तस्वीरें महाराष्ट्र के अंदरूनी हिस्से से आ रही हैं जहां पे राजमार्ग में शिवसेना के जो लीडर हैं वो जाकर चक्का जाम कर रहे हैं, ट्रैफिक को बाधित करने का काम कर रहे हैं। तो अभी शुरुआती दौर है, आ, ऐसा लग रहा है जैसे जैसे दिन चढ़ेगा आपको ऐसी और कई तस्वीरें आती हुई दिखाई दी जाएंगी।
अंकुर, हम लगातार लौटते रहेंगे इन तस्वीरों को देखने के लिए, समझने के लिए आपके जरिए। इस बीच आशीष मिश्र की भी आज कोर्ट में पेशी है और उस खबर पर दिलीप मिश्रा मेरे साथ जुड़ चुके हैं। दिलीप मिश्रा, मैराथन पूछताछ जारी रही थी, उसके बाद गिरफ्तारी हुई थी, अब आज सोमवार का दिन है, कोर्ट में पेशी का दिन है। कितने बजे आशीष की कोर्ट में पेशी और क्या जानकारी? तो दिलीप के पास मैं जाऊंगी, फिलहाल लगातार इन तस्वीरों पर नजर है। एक तरफ अंकुर दिखा रहे थे किस तरीके से जो बंद बुलवाया गया है महाराष्ट्र में, उसका कितना व्यापक असर है, कितना समर्थन उसको हासिल हो रहा है। नौ बजे से ऊपर का वक्त है, तो महाविकास अघाड़ी गठबंधन ने लखीमपुर के मुद्दे पर बंद को बुलवाया है, तो वही विपक्ष जो है वो केंद्रीय मंत्री अजय मिश्र के इस्तीफे की मांग पर अड़ा हुआ है। आज तमाम जो कांग्रेसी कार्यकर्ता हैं वो मौन व्रत के जरिए विरोध को दर्ज करवाएंगे। इस बीच आज एक और बड़ी खबर है जिस पर नजर लगातार, और उसी खबर के लिए मैं आशीष मिश्र की जो कोर्ट पे पेशी है उस पर दिलीप मिश्रा से बात करूंगी। दिलीप, मैराथन पूछताछ जारी रही थी, सवाल जवाब की बहुत बड़ी फहरिस्त थी, आखिरकार उसने सहयोग नहीं किया जो क्राइम ब्रांच द्वारा कहा गया। आज कोर्ट पे पेश होने के आदेश हैं, क्या जानकारी है, कितने बजे कोर्ट पे पेशी है आशीष की?
गाड़ी के
फिर से कनेक्ट करिए ऑडियो।
दिलीप, आवाज पहुंच पा रही है आप तक हमारी?
जी जी मैम, मारी बताइए।
दिलीप, कितने बजे आशीष मिश्र की कोर्ट में पेशी है, क्या जानकारी?
देखिए निधि, आपको बता दें कल जिस तरीके से जो एस I T की टीम थी मौके पर गई थी, तिकुनिया इलाके में घटना स्थल पर भी गई थी और वहां पर सबूत जो है इकट्ठे किए थे। उनको तीन दिन की रिमांड की अर्जी उनकी जो जिस दिन पेश किया था, शनिवार की रात की बात करें तो उनको पेश किया गया था। वहां पर एस I T द्वारा तीन दिन की जो है उनके रिमांड मांगी गई थी, जिसके क्रम में कल एस I T की टीम वहां पर मौके पर गई थी और साक्ष्यों का संकलन किया था। साथ ही में जो उस दिन चूंकि डिप्टी सी एम का दौरा था, रूट डाइवर्जन किया था किया गया था, तो उसको उसको भी उन्होंने वहां पर जो है देखा और पूरा साक्ष्य खंगाले हैं। उसी के बिना पे आज पुलिस जो है सी जी एम कोर्ट में अपना पक्ष रखेगी और उसके बाद वहां वहीं विपक्षी की बात करें अगर उस, वो भी अपना रिमांड के जो उसका विरोध करेंगे तो कुल मिला के एक तरफ रिमांड मांगी जाएगी, दूसरी तरफ रिमांड का विरोध किया जाएगा। जी निधि।
दिलीप, बहुत धन्यवाद आपका जानकारी तमाम देने के लिए।
Presenting Zee News app available on Google Play and App Store. Download it now.